ये शीशी, ये सब बॉटल जो है ये फूटे हुए, ये दिखाएँ सचिन। बॉटल को ये देखिए, दारू की बॉटल है, इसे यहाँ पर फोड़ दिया जाता है पीने के बाद। नशा काफ़ी सारी चीज़ों का है, जिन चीज़ों को मुझे ब्लर करना पड़ रहा है, जिनके हाथ में इस तरह के इंजेक्शन रहेंगे। और ये देखिए, ये ये देख रहे हैं आप शीशी, ये देख रहे हैं शीशी, ये शीशी देखिए, ये ये मुझे ब्लर करके दिखाना पड़ रहा है क्योंकि कम्युनिटी गाइडलाइन का मैं बार बार इसके बारे में बताते रहता हूँ। ये इंजेक्शन है, इसकी निडल भी नहीं निकली है। सिगरेट के पैकेट तो नॉर्मल है, कुछ गोगो भी आता है। गोगो क्या होता है सचिन, मुझे ऐसे ही बता दीजिए। गांजा भर के पीते हैं। ये देखिए गोगो के पैकेट्स, हम आ रहे थे तो गोगो के पैकेट्स हैं ये। कटरबाजी, चाकूबाजी, एक दूसरे को मार देना, ऐसी खबरों ने रिकॉर्ड तोड़ दिया है और ऐसे लोगों ने भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है जो लगातार कटरबाजी कर रहे हैं, चाकूबाजी कर रहे हैं। हम हमेशा ऐसी खबरों को लेकर के आते हैं, आपको खबरें बताते हैं, आप खबरें देखते हैं, उसके बाद स्किप कर देते हैं, जिनको देखना रहता है वो देखते हैं। इन खबरों की जड़ क्या होती है, उस जड़ तक पहुंचने के लिए सचिन भाऊ ने बोला कि एक प्लेस है, वो प्लेस ऐसे सं, ऐसे जगह पे है जिस जगह पे पुलिस भी आना जाना करती है, जिस जगह पे पत्रकार भी आना जाना करते हैं, जिस जगह के नीचे से ऊपर कौन-कौन आता है ये तो हमें नहीं पता, लेकिन ऊपर क्या-क्या चलता है ये सब दिखाने के लिए इस वक्त मैं स्क्रीन के सामने सीमांत आपके बीच हाजिर हूँ। सचिन भाऊ कैमरे के पीछे हैं। जैसा कि मैंने बताया कि कटरबाजी इतनी आम हो चुकी है कि आप दुर्ग भिलाई जैसे शहर में कटरबाजी को लगातार खबरें सुन रहे हैं। होती कैसे है? होने का कारण उसके पीछे नशा। नशा कौन सा नशा? क्या दारू का नशा, शराब का नशा? सिर्फ दारू और शराब का ही नहीं बल्कि इतने सारे नशे जो शायद उस रिकॉर्ड से भी ज़्यादा होंगे, जिस रिकॉर्ड में मैं आपको बता रहा था कि इतने रिकॉर्ड हो चुके हैं क्राइम के, उस रिकॉर्ड से भी ज़्यादा नशे के रिकॉर्ड होंगे। यहाँ पर ऐसे कई आपको नमूने मैं दिखा दूंगा यहाँ। और ये पहले तो सबसे पहले मैं आपको ये जगह बता दूं, ये जगह क्या है। ये प्रेस परिसर है, प्रेस पत्रकारों का परिसर। नीचे कई सारी संस्थानें हैं, संस्थान के साथ साथ बहुत सारे और भी अलग अलग संस्थान हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्रेस परिसर है, लेकिन इस जगह को प्रेस परिसर के नाम से जाना जाता है। ये आकाशगंगा में आता है, रेलवे फाटक के, अगर आप सुपेला से रेलवे फाटक की तरफ आते हैं तो लेफ्ट तरफ सबसे लास्ट जो एरिया पड़ता है वो ये है। ये कॉम्प्लेक्स के ऊपर ठीक जिस तरह से वीरानगी आप देख रहे हैं, इन वीरानगी में लोगों ने अपनी जगह ढूंढ ली। किन लोगों ने जगह ढूंढ ली? वैसे ही मानसिकता वाले लोगों ने, जो लोग स्कूल कॉलेज के लिए निकलते हैं और यहाँ पर आकर बैठ जाते हैं और उसके बाद फिर इनके नशे का व्यापार, व्यापार तो नहीं कहूँगा, इनके नशे का कारोबार शुरू होता है।
आपको मैं चाहूँगा ये शीशी, ये सब बॉटल जो है ये फूटे हुए ये दिखाएं सचिन। ये देखिए, ये बॉटल को, ये देखिए दारू की बॉटल है, इसे यहाँ पर फोड़ दिया जाता है पीने के बाद, और उसके बाद फोड़ने के बाद यहाँ से जो पीने वाले हैं वो चले जाते हैं। जगह जगह आपको दारू की बॉटलें मैं दिखा रहा हूँ, और इसी के साथ साथ और भी कुछ है दिखाने को। जैसा कि मैंने पहले बताया, नशा सिर्फ दारू का नहीं है, नशा सिर्फ शराब का नहीं है, नशा काफ़ी सारी चीज़ों का है, जिन चीज़ों को मुझे ब्लर करना पड़ रहा है। अब मैं फिर से बोलूँगा कि ये एजुकेशन हब भिलाई है। ये भिलाई उस जगह पे, उस जगह पे ये सारी चीज़ें हो रही है जो प्रेस परिसर के पास है, जो बहुत कॉमन सी जगह है। आए दिन यहाँ से गाड़ियाँ जाती रहती है पुलिस की। दुर्ग पुलिस के लिए सबसे चैलेंज चैलेंजिंग अगर कोई चीज़ बता रहा हूँ तो मैं ये जगह है। यहाँ पर अगर आप रात को छः बजे सात बजे के बाद आते हैं शाम को, तो यहाँ पर कोई ना कोई बैठा मिल जाएगा जिनके हाथ में इस तरह के इंजेक्शन रहेंगे। और ये देखिए, ये ये देख रहे हैं आप शीशी, ये देख रहे हैं शीशी, ये शीशी देखिए, ये ये मुझे ब्लर करके दिखाना पड़ रहा है क्योंकि कम्युनिटी गाइडलाइन का मैं बार बार इसके बारे में बताते रहता हूँ। ये इंजेक्शन है, इसकी निडल भी नहीं निकली है। ये देखिए, ये ये इंजेक्शन, ये देखिए, ये इंजेक्शन, इस तरह की चीज़ें इतनी कॉमन है। आगे आगे और इंजेक्शन है, देखिए, ये देखिए, ये इंजेक्शन। तो ये अच्छा, ये इंजेक्शन क्या है, किस आ, कारण से है? इंजेक्शन से जो नशा होता है, इंजेक्शन खाली तो नहीं होता होगा, उसके अंदर कुछ तो भरा जाता होगा। जानकार से हमने बात करने की कोशिश की तो उन्होंने कहा कि हम स्क्रीन पर नहीं आएंगे, लेकिन आपको कुछ जानकारी दे देते हैं। एविल नाम की एक दवा है, अब वो दवा बहुत सारे काम में आती होगी, लिक्विड फॉर्म में आती है। उस लिक्विड फॉर्म के साथ एक और चीज़ है जो मिलाई जाती है। उस चीज़ को मिलाने के बाद उसे इंजेक्शन में लिया जाता है और उस, उस इंजेक्शन को शरीर में लिया जाता है। उसके बाद जो नशा होता है, बहुत ही आपको पूरी तरह से जो आप जिस जगह पे हैं आपको यक, मतलब आपको ऐसा फील होगा कि आप उस जगह पे हैं ही नहीं। इस तरह की चीज़ें उत्पन्न होती हैं। और उसके बाद सामने वाला कौन है, आपका परिवार का है, आपका दोस्त है, आपका यार है, आपके जो भी हैं, सामने वाला उस पर वार करने के लिए एक सेकंड भी नहीं सोचता। मतलब आ, किसी को मारना, नशा करके किसी को मारना एकदम आसान, ऐसी चीज़ें यहाँ पर बना दी गई और आसान है क्योंकि नशा आसानी से मिल रहा है लोगों को। आप क्राइटेरिया देखिए एज का, तो दुर्ग भिलाई में जो क्राइटेरिया जिस जैसे मैं बताता हूँ हमेशा कि 23 साल, 19 साल, 18 साल, 13 साल, 17 साल, ये कोई उम्र है? ये कोई उम्र नहीं है। लेकिन इसी उम्र के ज़्यादातर अपराधी, जिसे विज्ञप्तियों में अपचारी बालक बोल दिया जाता है, ऐसे लोगों को जिनके चेहरे नहीं दिखाए जाते, उसके लिए भी कई सारे नियम हैं। उन नियम को तो हम नहीं उल्लंघन करेंगे, लेकिन उनके पीछे जो सारी चीज़ें चलती है ना, जालसाजी चलती है, उसको स्क्रीन पर दिखाने के लिए हम हमने सोचा कि आपको ये ये ज़मीनी हकीकत हम दिखा रहे हैं आपको।
यहाँ आप देखिए डिस्पोजर पड़े हुए हैं, पानी पाउच के पैकेट्स पड़े हुए हैं, पानी उसको मिला करके पी लिया गया है, चकना पूरी तरह से यहाँ पर पैकेट्स हैं। और देखिए यहाँ पर बहुत कॉमन ये सारी चीज़ें हो गई हैं। अब यही नशा क्राइम को बढ़ाता है, यही क्राइम क्राइम वाली खबरों को बढ़ाती हैं। इसी क्राइम की खबरों को स्क्रीन के सामने जब मैं पढ़ता हूँ तो आप बोलते हैं कि यार Bhilai में क्राइम कितना बढ़ गया है। भाई क्राइम बढ़ रहा है, उसकी जड़ तक पुलिस क्यों नहीं पहुंच रही है? पुलिस राउंड टेबल में एक मीटिंग लेती है, मीटिंग के बाद ये होता है कि हम ऐसे लोगों को ज़रूर पकड़ेंगे जो इस तरह की हरकत करते हैं। खुले छत पे इस तरह से हो रहा है, खुले छत पे, सीढ़ी में कोई रोक टोक नहीं है, कोई भी आकर के यहाँ पर आ, कुछ भी कुछ भी आप, मैं तो नशे की बात बहुत कम बोल गया, यहाँ पर कुछ भी चलता है, कुछ भी आप समझ गए होंगे, आप समझदार। उसके बावजूद भी पुलिस कभी यहाँ तक नहीं पहुंची। ऐसा तो नहीं है जानकारी नहीं होगी, जानकारी होती है। दूसरी चीज़ कि जिम्मेदार प्रेस वाले भी बनते हैं, प्रेस वाले भी बहुत जिम्मेदार बनते हैं कि हम ये खबर चला रहे हैं, पुख्ता खबर चला रहे हैं। अब आप मेरे ऊपर ही सवाल उठाएंगे कि आज इतने दिन बाद आपको कैसे याद आया कि इस छत पे आकर के आपको बताना चाहिए कि ये सारी चीज़ें हैं। बहुत दिनों से ये प्लानिंग था, हमने सोचा कि आपको तस्वीरें दिखाएं, और चलिए कोई तो दिखा रहा है, कुछ लोग नहीं तो कोई तो दिखा रहा है ये हकीकत को, ये भी मान के चलिए। और इस वीडियो को देखिए और उन लोगों तक शेयर कीजिए जो कि ऐसे अपराधों के बीच, ऐसे जगहों में रहते हैं जहां पर ऐसे अपराध आम हैं। हाल ही में अभी मोहलई में एक बारात आती है, बारात के बाद एक शख्स को मार दिया गया, ओम प्रकाश नाम था। मारने वाले पांच लोग, पांच में से तीन नाबालिग, दो बालिग थे। अब सोचिए तीन नाबालिग, तीन नाबालिग की उम्र क्या होगी? अट्ठारह से कम होगी। अट्ठारह से कम वाले लड़कों में ऐसा क्या, ऐसी क्या मतलब उत्पन्न हो गया है कि वो सामने वाले को मारने के लिए भी नहीं सोच रहे हैं। मतलब इतना कॉमन हो गया है किसी को मार देना। मैं पहली वीडियो में भी बोल चुका हूँ कि अगर कोई चीज़ सस्ती है तो वो लोगों की जान है, जो दुर्ग Bhilai में ऐसे ही कटर चला करके काटी जा रही है। आपको दिखाते हैं, ये तस्वीरें तो मैंने दिखा दी, आगे मैं और ले अगर लेकर चलूँ तो ऐसे कई बोतलें फूटी हुई हैं, टूटी हुई हैं। अभी अभी यहाँ पर तीन लड़के आए थे बैग लेकर के, कौन सी कोचिंग में जाते, कौन से इंस्टीट्यूट में जाते उन्हें नहीं पता, उन्हें हमें नहीं पता, लेकिन वहाँ यहाँ पर आकर के बैठे हुए थे। इससे पहले भी ऐसा कई बार हुआ है। देखिए आपको लाइन से अगर मैं इस छत का हुलिया दिखाऊं, मैं चाहूँगा सचिन अब हुलिया दिखाएं इस छत का। ये इस तरह के कॉम्प्लेक्स हैं, कॉम्प्लेक्स के ऊपर छत है, तमाम तरह की चीज़ें चलती हैं। ऐसा मैं सिर्फ प्रेस परिसर नहीं कह रहा हूँ, लेकिन पत्रकारिता जिम्मेदारी वाला काम है। जिम्मेदारों के लिए ये बड़ा सवाल है कि अगर वो ज़िम्मेदारी से ये गैर ज़िम्मेदारी वाली हरकतों को नहीं छापेंगे, नहीं दिखाएँगे, तो कल को कोई उन्हीं के बच्चों के सामने या उन्हीं के सामने कटर लेके खड़ा होगा और उन्हें बचाने वाला कौन होगा? फिर वो सवाल पुलिस पे उठाएँगे। और सबसे बड़ी चीज़ है कि जो ये मीटिंग्स होती हैं, इन मीटिंग्स में जड़ तक पहुंचने की कोई बात नहीं होती। नशा सबसे बड़ा जड़ है। एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आलू गुंडा के वो चटनी वगैरह भी रखे हुए हैं, सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। भाई साहब आप देखिए, सिगरेट के पैकेट तो नॉर्मल है, कुछ गोगो भी आता है। गोगो क्या होता है सचिन, मुझे ऐसे ही बता दीजिए। गांजा भर के पीते हैं। ये देखिए गोगो के पैकेट्स, हम आ रहे थे तो गोगो के पैकेट्स हैं। ये ये है, ये विशाल कॉम्प्लेक्स, बड़ा कॉम्प्लेक्स, इसका नाम विशाल नहीं है, ये विशाल कॉम्प्लेक्स मैं बोल रहा हूँ, मतलब बड़ा कॉम्प्लेक्स। ये बड़ा कॉम्प्लेक्स, यहाँ पर इस तरह की हरकतें हैं, पुलिस आती नहीं है। पुलिस अगर जांच करे तो यहाँ पर ऐसे समय में अगर आ जाए, हाँ, ऐसे समय में आए कि जो प्राइम टाइम है ऐसे लोगों का, सात बजे आठ बजे अगर यहाँ पर आके नीचे अगर चुपचाप पुलिस खड़े होते और यहाँ आती है तो यहाँ से लोगों को, लोग भाग भी नहीं पाएंगे।
ये भी बता दो तीन तीन ठोक रास्ते हैं।
ये इस जगह पे आने के लिए तीन रास्ते हैं। एक जहाँ मैं खड़ा हूँ, इसके ठीक इस साइड से एक रास्ता है, और ये एक रास्ता है, दूसरा रास्ता उस तरफ से है, वो जो आपने थोड़ी दूर पे नीला कलर का बोर्ड देख रहे होंगे उस तरफ से। तीसरा रास्ता जो है उस कॉर्नर से है, ये जो फूल का पेड़ देख रहे हैं ठीक उसके आगे जो वो जो एरिया देख रहे हैं बिल्डिंग का, वो उस तरफ का रास्ता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इतनी मतलब आपके नाक के नीचे ये सारी चीज़ें हो रही हैं और पता ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। लेकिन फिर भी हमने सोचा कि अब तो मदद कर दी जाए उन लोगों की जो लोग जिम्मेदार बनते हैं, जो लोग कहते हैं कि हम नशा जड़ से हटा देंगे, हम सब चीज़ें ठीक कर देंगे, उनके लिए कि सब चीज़ें तो ठीक नहीं होती, लेकिन जड़ तक कम से कम पहुंचा जाए तो हो सकता है धीरे धीरे चीज़ें ठीक होने लगेंगी। एविल का मैंने जिक्र किया तो एविल के साथ एक पाउडर भी मिलाया जाता है। अब सबसे बड़ी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, कुछ ऐसे अस्पताल हैं जहाँ पर नशा मुक्ति को लेकर के एक पाउडर दिया जाता है। वो पाउडर नशा मुक्ति के लिए रहता है, लेकिन उसका एक और साइंटिफिक उपयोग करके उसे नशे में लीन होने के लिए बना दिया गया। उस पाउडर को एविल में मिला करके इंजेक्शन से लेने के बाद आदमी पूरी तरह से नशे से धुत हो जाता है और उसके बाद उसका दिमाग काम नहीं करता, कंट्रोल खो देता है दिमाग से। उसके बाद जो हरकतें होती हैं वो तो आपको खबरों में मिल ही जाती हैं। ये सारी चीज़ें थी। अब आप बोलेंगे मैं इतना बकबक कर रहा हूँ, इतने सारी चीज़ें बता रहा हूँ, कोई नई चीज़ है क्या? भाई नई चीज़ नहीं है, लेकिन वही चीज़ है कि आपके सामने कोई कटर लेके खड़ा होगा तब आप इस वीडियो को याद करिएगा, तब आपको समझ में आएगा कि किस तरह से चीज़ें जो हैं ऐसी होती हैं। तो आप दूसरे का घर जल रहा है और आप बुझाने नहीं जाएंगे तो कल को हो सकता है उसकी लपट आपके घर तक भी आ सकती है और आपको भी इन सारे चीज़ों को लेकर के सोचना पड़ेगा, क्योंकि ये शहर है, ये भिलाई शहर है, एजुकेशन हब का शहर है। पढ़ने लिखने वाले बच्चे बाहर से भी आते हैं, उनके माँ बाप को भी आशाएं होती हैं कि जहाँ बच्चा गया है वहाँ सुरक्षित है। कुछ समय पहले तक तो भिलाई सुरक्षित था, लेकिन पता नहीं क्यों अब बार बार ये सवाल हम हर खबर में उठाते हैं, अब थोड़ी फिक्र होती है। फिक्र होती है तो शहर छोड़ के तो भाग नहीं सकते, इसी शहर में पैदा हुए हैं, तो इस शहर के ऐसे लोगों को, ऐसी मानसिकता वाले लोगों को सफाया तो किया जा सकता है। अब सफाया कैसे किया जाएगा इस पर सोच विचार करिए। ये वीडियो कैसे लगा ये बताइए, लोगों तक पहुंचाइए। ये सराफा मार्केट भी है आगे, सराफा मार्केट वाले व्यापारी भी ये चीज़ देखें और यहाँ पर सख्ती होनी चाहिए। तीन रास्ते हैं, तीनों रास्ते में कोई तो सख्ती हो, कुछ तो ऐसा रहे कि यहाँ पर आने के बाद चीज़ें हों। और दूसरी चीज़, दुर्ग पुलिस हर जगह कैमरा लगाती है, एक कैमरा मेरे ख्याल से इस जगह पर भी लगना चाहिए ताकि यहाँ पर जो कृत हो रहा है वो कृत आपको फुटेज के ज़रिए सामने मिल सके। आगे क्या कुछ खबरें रहेंगी ज़मीनी हकीकतों के साथ, मैं सचिन भाऊ के साथ आप तक पहुंचाते रहूँगा, लाते रहूँगा। इस तरह की वीडियोस आपको पसंद आती है, आप इसे आगे बढ़ाइए, शेयर करिए, लाइक करिए और नीचे हमारा नंबर है, उस पर जो स्क्रॉल हो रहा है उस पर कॉल करके, मैसेज करके, व्हाट्सअप करके आप आसपास की जो चीज़ें हैं उसको बता सकते हैं कि ये सारी दिक्कतें हो रही हैं, उसको हम खबर की शक्ल देंगे। शुक्रिया।